असलाम अलेकुम, मैं डॉक्टर मुजफर जान, होडी पेरियाटिक्स, जीवी पंध फॉस्टर, गौर्मन मेडिकल कॉलिज स्री नगर, आज हम आपको जो ये कोविट की वेव, जो सेकंड वेव आई है, बच्चों के हवाले से क्या-क्या जूर रहाते हैं, उनके बारे में बात करेंगे, जो ये सेकंड वेव है, इसमें ज्यादा बचे नवाल हो रहे हैं, और चूंकि ज्यादा तादान बच्चों इन्वाल हो रहे हैं, तो इसकी जो सिंटम से अलामात हैं, इस बेमारी के आप सब को पहले आम लोगों को पता ही है, फिर बेग बढ़ाता हूं, ज इसे खांसी, जुकाम, या सर्दर्द्र या बोडी में एक्सेंट पेन, आजकल डहर है और मोमेटिंग भी कोड़ में हो रहा है, तो अब इसके अलामात में आपको ख्यार रहतना हैं कि यह सब तो माइल डिजिजिस के अलामात हैं, लेकि अगर ब्रीधिंग रहती हैं, यान ब्रीधिस के अलामात हैं, और अगर 90 की नीचे चलेगी हैं, तो शीवर डिजिस के अलामात हैं, तो ये अलामात से अब आपको खबर गार रखें, और किछ वार्निंग से बतादों हैं, हलका था जुकाम, खांसी बखार हैं, तो गबरानी की कोई जुरूत नहीं कोई जुर बच्चा फीट ठीक ले रहा है, लिठात ही तो नहीं, ध्रॉजी तो नहीं, इन चीज़ों अख्या रखना हैं, और सैच्छी से मौनिटर करना हैं, और अगर लेजर 94 हो गया, तो फॉस्पिल लेकर आना है, पर बाद माई भी कुछी होते हैं, कि अगर माँ पॉसिट्व है तो वो क्या बच्चे को अपना दूर दिसन पीए, तो जिर कमड़े सिंग प्रजनली है, कि मा अगर पॉसिट्व हो तो भी अपने पच्चे को दूर करा साथी, लेकिन वो मास लगाई और हैंड वागी टाइमें बच्चे को दूर रखें अपने से, अगर गर में जगह है दूसरे कमरे में कोई दूसरा बंदास को क्यार के लेगा, अगर नई जगह तो एगी कमरे में, कमचे कम 6 फुट का डिसन रखें दूर बच्चे को ड़ाएंगा